और अब चर्चा वास्तु शास्तर की वास्तु शास्तर में आज हम बात करेंगे दक्षिन पश्चिम यानि की दिशा के बारे में दक्षिन पश्चिम दिशा को भारी सामान रखने के लिए सबसे उचित दिशा माना जाता है घर बनाते समय ध्यान रखना चाहिए कि वहां के दक्षन पच्चे महिस्से को उचा रखना चाहिए साथ ही इस दिशा की दिवारों को अन्य दिशाओं की दिवारों से मोटा बनाया जाना चाहिए अगर आपके घर में सिलिह बनाई जानी है तो वो भी घर की इसी दिशा में बनवाई है आप चाहें तो इस दिशा में कि स्टोड रूम भी बनवा सकते हैं जिसे भारी सामान रखने के लिए उपयोग मेलाना चाहिए इस दिशा को भारी सामान रखने के लिए चोप योग मिलाना चाहिए इसके पीछे भी कुछ साइंटिफिक फैक्ट्स मौजूद है संक्षेप में यो समझ लिया कि दक्षिम पर्चिम दिशा में भारी सामान रखने से घर्ग में उर्जा का संतुलन बना रहता है